अज 19 फर्वरी को मंसोर मंडी के अंदर सोया बीन की करीब करीब 2458 बोरी की आवक हुई और 4300 रुपे के आसपास का एक मोडरेट भाव आज देखने को मिला है मनसोर मंडी में और उपर की अगर मैं बात करता हूं तो उपर में 4621 रुपे मनसोर मंडी में हमने सोया बीन को बिक्ते हुए देखा है वहीं अगर बात गेहुं की कर ली जाए तो गेहुं 2369 बोरी गेहुं की आवक देखने को मिली 2610 रुपे एवरेज भाव देखने को मिला और उपर में 3205 रुपे यहुं बिका है और 2015 रुपे का हमने उसका लो लगते हुए देखा नियुनतम भाव 2015 रुपे इसी के साथ ही अगर मक्का की बात कर ले तो मक्का की 20 बोरी की अराइवल देखने को मिली 2350 रुपे उपर में बिका 2265 रुपे नीचे में हमने मक्का को बिकते हुए देखा चने की बात की जाए तो चना 177 बोरी हमने यहाँ पर अराइवल आते हुए देखी मनसोर की मंडी में 4800 रुपे का हमने लो लगते हुए देखा 5525 रुपे उपर में भाव दिखा 5165 रुपे एवरिज भाव देखने को मिला लेकिन 5525 रुपे उपर में एक अच्छी क्वालिटी का चना हमने यहाँ पर बिकते हुए देखा उड़त की बात कर ली जाए तो उड़त 22 बैग जो है वो यहाँ पर हमने आते हुए देखे उड़त की बहुत ज़्यादा राइवल नहीं देखने को मिली 22 बैग ही यहाँ मंसौर मंडी के अंदर आते हुए हमने देखा 7680 रुपे उपर में बिका 4780 रुपे लो भाव लगा नियुन्तम क्वालिटी थी नियुन्तम भाव 4780 रुपे 6230 रुपे का मॉडरेट भाव निकाला गया मसौर आज अच्छी खासी आवक देखने को मिली 500 बोरी से उपर की आज आवक देखने को मिली मसौर की 514 बैग हमने मसौर के आते हुए देखे 5200 रुपे नीचे का भाव था 5790 रुपे उपर का भाव था 5495 रुपे का हमने मॉडरेट यहाँ पर भाव देखा धनिया की भी अच्छी खासी यहाँ पर आवक देखने को मिली 1000 बोरी से उपर धनिया की आराइवल रही 1062 बोरी 62 रुपे उपर में बिका है 555 रुपे मॉडरेट भाव धनिया का देखने को मिला है लहसुन एक लाग सतन्वे हजार किलो का जो राइवल है वो हमने यहाँ पर आते हुए देखा और तक्रीबन तक्रीबन भाव उपर में 17,000 रुपे बिका है लहसुन का वो हम अपनी कई रिपोर्ट में बता भी चुके मेथी यहाँ पर ठीक्ठा काई 179 बैग मेथी की भी अराइवल देखने को मिली आज 6,001 रुपया उपर में भाव देखने को मिला मॉडरेट जो भाव रहा वो 5,530 रुपे का रहा 5,051 रुपे नीचे का भाव था आज मनसोर मंडी में अलसी की जो हमने अराइवल्स देखी अलसी 640 बैग की अराइवल अलसी की भी देखने को मिली 4,910 रुपय का मॉडरेट भाव रहा 5,075 रुपय उपर में भिका 4,740 रुपे का हमने लो लगते हुए देखा सरसो की अराइवल मनसोर मंडी के अंदर 2,525 कीवंटल की रही 4,400 रुपे का मॉडरेट भाव 4,800 रुपे का उपर का भाव 3,780 रुपे का नीचे का भाव देखने को मिला आज हालां कि मनसोर मंडी में केवल एक बैग ही इसब गोल का आया जबकि अगर मैं शनिवार की बात करूँ तो शनिवार को दो किवंटल इसब गोल देखने को मिला था लेकिन आज इसब गोल मनसोर की मंडी में केवल एक बैग आया 10,600 रुपे का भाव आज देखने को मिला कलोंजी की 23 बोरी हमने यहाँ पर आज अराइवल देखी और 16,872 रुपे उपर में भाव विका 12,000 रुपे का आज लोएस्ट भाव था कलोंजी का कलोंजी की भी अराइवल्स आगे बढ़ सकती है ऐसी खबरे देखने को मिल रही है डोलर चने की अगर मैं बात करता हूँ तो डोलर चना आज एक ही बोरी आई और 14,690 रुपे का भाव देखने को मिला तिली की अगर मैं बात करता हूँ तिल की अगर बात करी जाए तो दो बोरी तिल की भी अराइवल देखने को मिली जो की 1700 रुपे नीचे 1980 रुपे ऊपर और 1840 रुपे का मोडरेट भाव रहा मतर की सुखी मतर की 9 बोरी यहाँ पर आई 4900 रुपे ऊपर का भाव 4650 रुपे मोडरेट भाव 4309 रुपे यानी 4400 रुपे भी पूरा नहीं एक रुपया पीछे रह गया पिछड गया और 4,399 रुपए हमने मटर का भी भाव देखा असालिया की 314 बोरी आई आज और 7,300 रुपए उपर में भाव लगा 7,300 रुपए का भाव उपर में और 5,671 रुपए नीचे में 6,485 रुपए का इसका मोडरेट भाव रहा तो ये आज की जानकारी मनसोर मंडी की और आज जो अच्छी खासी हमने यहाँ पर एक बड़त देखी वो लैसुन के कारोबार के अंदर में देखी लेसुन के कीमतों में इजाफा आया तकरीबन तीन हजार रुपए का उच्छाल तीन से चार हजार रुपए का और आगे समभावनाई हैं दो हजार रुपए प्रती किमेंटल का भाव यहाँ पर और बढ़ सकता है ऐसी खबने हैं प्याज की कीमतों के अंदर भी हमने इजाफा आते हुए देखा और जहां तक कंपैरिजन अगर शनिवार के भावों से किया जाए तो शनिवार के भावों से आज भाव थोड़े से बढ़ते हुए दिखाए दिए एक बहतर जो भाव थे वो आज सभी क्रॉप्स के दिखाए दिए हर रोज के भाव जानने के लिए Market Times TV को तुरंत सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल बटन को भी दबाना ना भूले बेल बटन दबाएंगे तो आपके पास में हर कमोडिटी का भाव आप से जुड़ी हुई जो कमोडिटी है आप से जुड़ी हुई जो जिंस है आप से ज कि आप तुरंत प्रभाव से सब्सक्राइब करें चैनल को बेल बटन को दबाएं और ये जानकारी ज्यादा से ज्यादा अपने जानने वालों के बीच में शेर भी जरूर करें ताकि आपका भी फाइदा हो उनका भी फाइदा हो सके और चुकि Market Times TV का तो मकसद यही है कि आ और एक बहतरीन जो मुनाफ़ा है वो आप लोगों को हो ये लक्षे लेकर के Market Times TV सब्सक्राइब आपकी सेवा में नमस्कार